तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? अगर आपको भी अपना मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन जो है laptop में शेयर करना है तो आइए करवा देते हैं। देखिए कैसे कैसे होता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने laptop के सर्च ऑप्शन पे जाना है या फिर आप windows के ऑप्शन पे जाना है और उसके बाद आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ सेटिंग खोलेंगे तो आप देख पा रहे होंगे मेरी सेटिंग यहाँ पे खुल गई है। वो सेटिंग नहीं, ये दूसरी सेटिंग है। यहाँ पे सिस्टम देख पा रहे होंगे। सिस्टम पे आपको जो जाना है स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन पे यहाँ पे जो सबसे नीचे आपको मिलेगा प्रोजेक्टिंग टू दिस पीसी, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे अभी जो है फीचर्स मुझे नहीं मिल रहे हैं क्योंकि मेरे laptop में अभी इससे पहले कभी भी मैंने अपना मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन जो है शेयर नहीं किया है। तो अगर आपका भी यही सेम शो हो रहा है तो बिल्कुल कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपका भी बिल्कुल laptop भी न्यू है। तो मैंने यहाँ पे ऑप्शनल फीचर्स पे क्लिक करा और उसके बाद जो है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इतने सारे यहाँ पे जो है एप्लीकेशन वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन को इस पे चलाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, वो है वायरलेस डिस्प्ले। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे मैंने ऐड ऑप्शनल फीचर पे आके यहाँ पे सर्च किया। यहाँ पे 2.62 MB का है ये, इस पे ब्लू टिक लगाना है और साथ ही यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। आप देख पा रहे होंगे मेरे सिस्टम ऑप्शनल फीचर पे वायरलेस डिस्प्ले जो है इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। तो मुबारक हो, अब आप आगे बढ़ रहे हैं अपने मोबाइल फ़ोन को अपने laptop पे चलाने के लिए। तो मैं इंतज़ार कर लेता हूँ कि ये सबसे पहले इंस्टॉल हो जाए। आप भी इंतज़ार कर लीजिए अगर आप भी मेरे साथ साथ कर रहे हैं। ओके, तो पहले देखता हूँ कि ये कितना जल्दी हो जाता है। तो फाइनली दोस्तों बहुत जद्दोजहद करने के बाद ये इंस्टॉल्ड हो चुका है। तो अब आपको जाना है दोबारा से सिस्टम पे और आपको आ जाना है वापस से वहीं जहाँ से मैंने शुरू किया था, प्रोजेक्टिंग टू दिस पीसी। यहाँ पे आएंगे जैसे ही आप देख पाएंगे कि यहाँ पे ऑप्शन आने लग गए। ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे आ गए, पहले ये ऑप्शंस नहीं आ रहे थे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ऑप्शन है हम लोग इसे सेट कर लेते हैं। तो इसको अवेलेबल एवरीवेयर रखना है, आज to project with this PC first time only और नो फर्स्ट टाइम ओनली सिर्फ लिखेंगे ताकि अगले बार जब भी हम लोग करें तो ऐसी कोई भी दिक्कत परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। इसको नेवर रहने देते हैं। ओके, तो ये यहाँ पे हो गया है कंप्लीट। तो अब हम लोग जो है दोबारा से इस पे बैक आ जाएंगे। ओके, और यहाँ पे हम लोग जो है सॉरी रिमोट डेस्कटॉप पे मैंने क्लिक कर दिया, मुझे जो क्लिक करना था वो यहाँ पे करना था। ओके, तो यहाँ पे सेटिंग हो गया डन। अब हम लोग चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। तो गाइज अभी हम लोग अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे आ गए हैं। तो सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सब कुछ सेट है। सबसे पहले यहाँ पे launch the wireless display app to the project to this PC, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपका जो पीसी है कुछ ऐसा दिखने लग जाएगा, यानी कि आपका laptop.
उसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन पे आना है। मोबाइल फ़ोन पे आके आपको नोटिफिकेशन बार को ओपन कर लेना है और जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे आपके फ़ोन पे होगा स्क्रीन कास्ट। आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन है, तो मैं उस पर क्लिक कर लिया हूँ। अभी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे cast screen to device searching ले रहा है और अभी मेरे डिवाइस को भी सर्च करेगा। तो अभी ये सर्च हो रहा है, फिर हम लोग वेट कर लेंगे थोड़ा देर। देखिए ये देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे अभी जो है मेरे डेस्कटॉप का नाम आ गया है, मतलब मेरे laptop का नाम आ गया डेस्कटॉप थ्री फोर टी एस। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा मेरा जो डिस्प्ले है वो वहाँ पे मोबाइल फ़ोन का जो डिस्प्ले है वो वहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी ये टाइम लग रहा है, माइट भी अब थोड़ा हो रहा है। ये देखिए स्टार्ट हो गया। वीवो वी ट्वेंटी वन ये मेरा मोबाइल फ़ोन है, ये इससे अभी कनेक्टेड हो गया है। अब मैं जो जो मोबाइल फ़ोन में करूँगा ना, इसका जो भी स्क्रीन का डिस्प्ले होगा वो सब कुछ जो है अब मेरे laptop की स्क्रीन पे शो होगा। अभी आप देख सकेंगे ये प्रोसेस हो रहा है, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको। मेरा फ़ोन लॉक हो गया तो शायद वो भी लॉक हो गया। ये देखिए हो गया है पूरा ही कनेक्टेड। देख सकते हैं मेरा मोबाइल फ़ोन अभी जो laptop से सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है और अभी जो जो मैं अपने मोबाइल फ़ोन पे करूँगा वो वहाँ पे मेरे laptop पे भी होगा। तो अभी मैं आपको इस पर क्या दिखाऊँ, आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ सबसे पहले यूट्यूब। मैंने अभी अपना मोबाइल फ़ोन का यूट्यूब खोल लिया और मैं किसी लॉन्ग वीडियो को अभी प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो सबसे पहले तो ये मेरा चैनल है जो कि आप देख सकते हैं AbhinandanXD के नाम पे। तो अगर आप इस चैनल पे नहीं हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी मैं कोई सा भी एक रैंडम वीडियोज़ प्ले कर रहा हूँ, ओके, ये मैंने प्ले करा और अगर इसे मुझे फुल स्क्रीन पे देखना है तो मैं इस पर फुल स्क्रीन के लिए मैं इसे वर्टिकल मोड पे देखूंगा तो वहाँ भी ये बड़ा हो जाएगा। यहाँ से देखिए मैं अभी ऐड स्किप कर रहा हूँ, वहाँ भी ऐड जो है स्किप हुई है। देखिए दोनों साथ साथ चल रहा है। यहाँ तक कि जो वॉइस भी आएगी वो भी मेरे laptop से आएगी, ना कि मेरे मोबाइल फ़ोन से। मेरा वॉइस भी, भी उसमें चला गया। ये एक तरह से आप समझ सकते हैं कि मेरे टीवी TV जैसा वो जो है कनेक्ट हो गया फ़ोन से, ओके। तो ऐसे आप इंजॉय कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन को अपने laptop पे, ओके। तो होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। साथ ही साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि अब इससे आप बाहर कैसे आएँ, क्योंकि मैंने बहुत सारा वीडियोज़ देखा था इस पर जिसपे कि किसी भी यूट्यूबर ने इससे बाहर निकलने के बारे में नहीं बताया था। सब ये बता कर रखे थे कि कैसे इसको कर सकते हैं। तो आपको ये थ्री फिंगर से स्क्रॉल अप करना है और उसके बाद न्यू डेस्कटॉप पे क्लिक कर लेना। आप जैसे ही एग्जिट हो जाएंगे और यहाँ से क्लोज विंडो के लिए राइट क्लिक, राइट क्लिक करके क्लोज विंडो पे क्लिक करके आप जो विंडो क्लोज कर सकते हैं। बस ये सक्सेसफुली एग्जिट हो गया। सेव कर दो।